बुलेटिन में बात देश के सबसे बड़े सूबे उत्तर प्रदेश की। पिछले दो जुमे पर उत्तर प्रदेश में दंगा और बवाल के बाद अब पुलिस अलर्ट पर है।
कल शुक्रवार को jumme ki namaz से पहले पूरे प्रदेश में सुरक्षा बढ़ा दी गई है। हर संदिग्ध पर नजर है और अब बवाल ना हो इसके लिए प्रशासन ने हर स्तर की तैयारी की है।
प्रयागराज, कानपुर, सहारनपुर समेत प्रदेश के सभी जिलों में अलर्ट जारी करते हुए कई जिलों में अभी से धारा 144 लागू की गई है। पुलिस के अधिकारी लगातार अपने अपने क्षेत्रों में गश्त कर रहे हैं और धर्मगुरुओं से बातचीत कर शांति व्यवस्था बनाए रखने की अपील भी की जा रही है।
संवेदनशील जिलों में पुलिस की गश्त बढ़ाई गई है, सुरक्षा बढ़ाई गई है। कल jumme ki namaz है। पिछले दो शुक्रवार को हिंसा देखने को मिली, ऐसे में इस बार सुरक्षा के चाक चौबंद इंतजाम किए गए हैं।
प्रशासन किस कदर अलर्ट है, इसकी तस्वीरें उत्तर प्रदेश के बलिया जिले की आपको दिखाते हैं। यहां दंगाइयों से निपटने के लिए मॉक ड्रिल किया गया। बाकायदा पुलिस के जवानों को हिंसा पर काबू पाने के लिए तरीके सिखाए गए।
करने वाला है एक बार ऊपर उठा करके इसको इधर उधर दिखा देता है जो फेंकने वाला है। लीवर को हमने अपनी उसमें पकड़ लिया है, इसका पिन है, इसको हम निकालेंगे और पिन निकाल करके अपने पास सेफ रख लेंगे। और जो लीवर है ये छूटने को हो रहा है, इस करके भीड़ के अनुसार जहाँ भी हमको इसको फेंकना है उस हिसाब से फेंकेंगे। फेंकने का वही तरीका, मोमेंटम बना करके ऊंचा उछालना है ताकि जब तक वो वहां पे पहुंचे हमारी कार्रवाई जो है वो हवा में संपन्न हो जाए। जनरली जो भी थ्रो करने वाला है एक बार ऊपर उठा करके इसको इधर उधर दिखा देता है जो फेंकने वाला है। लीवर को हमने अपनी उसमें पकड़ लिया है, इसका पिन है, इसको हम निकालेंगे और पिन निकाल करके अपने पास सेफ रख लेंगे। और जो लीवर है ये छूटने को हो रहा है, इस करके भीड़ के अनुसार जहाँ भी हमको इसको फेंकना है उस हिसाब से फेंकेंगे। फेंकने का वही तरीका, मोमेंटम बना करके ऊंचा उछालना है ताकि जब तक वो वहां पे पहुंचे हमारी कार्रवाई जो है वो हवा में संपन्न हो जाए।
6 तस्वीरों के जरिए यूपी पुलिस की आप तैयारी को समझ सकते हैं। हथगोला कैसे फेंका जाना है उसकी ट्रेनिंग दी जा रही है। अगर फायरिंग की जरूरत पड़ी तो उसकी भी प्रैक्टिस करवाई जा रही है। करीब करीब सभी जिलों में ड्रोन सर्विलांस का भी इंतजाम है। ड्रोन के जरिए निगरानी रखी जाएगी और आसमान से घरों की जो छतों पर ईंट पत्थर है जहां कहीं उस पर भी नजर है। अफवाहों से बचने के लिए लगातार अलर्ट किया जा रहा है और सोशल मीडिया की भी मॉनिटरिंग लगातार की जा रही है।
और वो सबसे ज्यादा जरूरी है क्योंकि भड़काऊ पोस्ट, भड़काऊ वायरल मैसेजेस, व्हाट्सएप मैसेजेस के जरिए भी लोगों को भड़काने का काम किया जा रहा है, इसलिए इस पर भी निगरानी रखना बहुत आवश्यक है। यूपी के जिन इलाकों में अलर्ट है और जहां प्रशासन ने सुरक्षा बढ़ाई है उनमें है कानपुर, प्रयागराज, लखनऊ, वाराणसी, फैजाबाद, उन्नाव, आगरा, अलीगढ़, मुरादाबाद, बरेली, रामपुर, सहारनपुर, मेरठ, मथुरा, बिजनौर, बुलंदशहर, गोंडा और बलिया मुख्य रूप से शामिल हैं।
यूपी में किस तरह से पुलिस अलर्ट मोड में है और किन जिलों में कैसी कैसी तैयारियां हैं, आइए आपको अफसरों की जुबानी सुनवाते हैं।
आने वाले फ्राइडे पर भी हम लोग अलर्ट हैं। हम अपना एरिया सब पूरा देख रहे हैं, हमारे सभी SDM CO area देख रहे हैं, उनमें ड्यूटियां लगाई जा रही हैं। पिछली बार से कई गुना ज़्यादा ड्यूटियां इस बार लगाई जा रही हैं, ताकि जो आम लोगों को दिक्कत हुई है इस बार, छोटे छोटे बच्चों को आगे करके जो हरकतें कराई गई हैं, तमाम लोगों का नुकसान हुआ है, गिरफ्तारियां हुई हैं, ऐसी नौबत ना आए। हमारी पूरी तैयारी इसी के लिए है। और जैसे हमने पहले समझाया बुझाया था, बहुत समझाया था, मीटिंग की थी, धर्मगुरुओं से मीटिंग की थी, सबको तायीद किया था। जब घटना हो रही थी तब भी समझाने की प्रक्रिया जारी थी कि आप लोग चले जाओ, भाग जाओ, ये सब करने से सबका नुकसान होगा, फिर भी लोग नहीं माने थे। तो इस तरह की समझाने बुझाने की प्रक्रिया यानी कि संवाद हमारा इस समय भी कायम रहेगा और कायम है।
आप सभी को मैं अवगत कराना चाहूँगा, वर्तमान में बरेली जोन के सभी जनपदों में और बरेली जनपद में भी धारा 144 CrPC के तहत निषेधाज्ञा लागू है और इसमें प्रशासन से अनुमति के बगैर किसी प्रकार का धरना, प्रदर्शन, जुलूस, इस पे प्रतिबंध लगा है और ऐसे कोई भी तत्व जो इस तरह का कृत्य करेगा उसके विरुद्ध कड़ी वैधानिक कार्रवाई की जाएगी। ये मैं स्पष्ट करना चाहूँगा, जनपद बरेली में और आसपास के सभी जनपदों में पर्याप्त संख्या में पुलिस बल है और हम हर दशा में शांति व्यवस्था कायम रखेंगे। ऐसे अराजक तत्व जो कि शांति व्यवस्था बाधित करने के लिए प्रयासरत हैं, उनके विरुद्ध कठोर से कठोर कार्रवाई की जाएगी।
पूरे मंडल में सभी अधिकारी जो है बीट चौकी लेवल से, जो हमारे कांस्टेबल सब इंस्पेक्टर लेवल से सभी वरिष्ठ अधिकारी जो हैं, सबसे पहले तो वो एक सतर्क दृष्टि बनाए हुए हैं। सभी अधिकारी नियमित रूप से जनता से, सभी पक्षों से संवाद कर रहे हैं। जो भी इस संदर्भ में कार्रवाई हुई है उस संबंध में उनसे अवगत भी करा रहे हैं। पीस कमेटी मीटिंग्स, जो हमारे डिजिटल वॉलंटियर्स की मीटिंग है, जो हमारे और सी प्लान ऐप और उसके थ्रू लोग जुड़े हुए हैं, उनके थ्रू हम लोग कनेक्ट हो रहे हैं। जहाँ तक आपने पिछले शुक्रवार की बात की तो उस संदर्भ में भी थाना मुगलपुरा में अभियोग पंजीकृत हुआ था, जिसमें करीबन 10 लोग नामजद थे। उसके अलावा कुछ लोग अज्ञात में भी नामजद थे। इसमें लगभग 40 लोगों की अभी तक गिरफ्तारी हो चुकी है।
तमाम व्यापारीगण हैं, इन लोगों से भी वार्ता की गई, इनकी समस्या सुनी गई और साथ ही साथ जो अन्य क्षेत्रवासी हैं उनसे भी वार्ता की गई। ऐसी कोई विशेष समस्या अभी यहाँ पे संज्ञान में नहीं आई है। इस फ्लैग मार्च का उद्देश्य जनता में विश्वास जगाना था और जो रिस्पांस हमें मिला है वो भी बहुत पॉजिटिव है और उम्मीद है कि जैसे पिछले दिनों यहाँ पे शांति व्यवस्था कायम रही उसी तरीके से आगे भी रहेगी। ये जनता ने यहाँ का हमें विश्वास भी दिलाया।
3 जून को कानपुर में दंगा भड़का, जिसमें प्रशासन का एक्शन ताबड़तोड़ जारी है। कानपुर विकास प्राधिकरण ने दंगे के मास्टरमाइंड जफर हाशमी को नोटिस भेजा, जिसमें बिना अनुमति के अवैध तरीके से हॉस्टल निर्माण की बात कही गई है।
शहर के काकादेव इलाके में 40 कमरों का ये हॉस्टल बनाया गया है। ये प्रॉपर्टी जफर हाशमी की मां के नाम पर है। केडीए ने नोटिस चस्पा करके पूछा है कि क्यों ना ये अवैध निर्माण गिरा दिया जाए।
प्राधिकरण ने इस पूरे मामले में 30 जून तक जवाब मांगा है और जवाब के मुताबिक आगे की कार्रवाई हो सकती है।
कानपुर हिंसा का मास्टरमाइंड है जफर हाशमी, जो फिलहाल जेल में है। जफर को नोटिस में अवैध तरीके से हॉस्टल के निर्माण पर सवाल पूछा गया है। आरोप है कि बगैर परमिशन के यह हॉस्टल बनवाया गया,
जो कि जफर हाशमी की मां के नाम पर है। प्राधिकरण ने 30 जून तक जवाब मांगा है। आपको जानकारी दे दें कि 40 कमरों का ये हॉस्टल 200 वर्ग गज में बनाया गया है, जो कि शहर के काकादेव इलाके में मौजूद है।
कानपुर हिंसा के आरोपी हयात जफर हाशमी के ऊपर शिकंजा कसता जा रहा है। उनकी मां के नाम पर एक हॉस्टल है जिसमें 40 कमरों का ये हॉस्टल है जिसे बताया जा रहा है और इसकी परमिशन के बगैर ये बना है। अब केडीए ने नोटिस जारी कर हॉस्टल से जुड़े सवाल पूछे हैं कि आखिर क्यों ना इस हॉस्टल को गिरा दिया जाए। हाशमी के परिवार पर के खिलाफ भी एक्शन हुआ है। उनकी बहन के नाम जारी राशन की दुकान का लाइसेंस निरस्त कर दिया गया है।
हाशमी की एमएमए जौहर फैंस एसोसिएशन के करोड़ों रुपए के फंडिंग की जांच अब इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट करेगी। कानपुर में दंगे को लेकर तफ्तीश में यह बात सामने आई है कि दंगे पैटर्न पत्थर और पेट्रोल बम से हमला हुआ था और शहर के नई सड़क, चमनगंज, बेकनगंज, पेंचबाग, मूलगंज, बकरमंडी, इफ्तिखाराबाद में दंगा भड़काया गया।
हिंसा के आरोपी जफर हाशमी को गिरफ्तार किया गया और अब कार्रवाई जारी है। अब तक 54 आरोपी गिरफ्तार हो चुके हैं। बुलडोजर से ईंट और पत्थर सड़कों से हटाए गए हैं।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।